Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to the WsCube Tech. WsCube Tech में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी AutoCAD की सीरीज चल रही है। इस AutoCAD की सीरीज के अंदर आज हम डिस्कस करने वाले हैं टेबल्स के बारे में कि टेबल्स किस तरह से ड्रॉ की जा सकती है, उसके अंदर किस तरह से रो को इंसर्ट किया जा सकता है, उसके अंदर किस तरह से एडिटिंग की जा सकती है, table क्या होती है, किस तरह से हम यहाँ पर table के अंदर किस तरह से इसको यूज कर सकते हैं, इन सभी के बारे में वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, बेसिकली मैं बात करना चाहूँ table के बारे में, तो table आपके पास जैसे आप एक्सेल सीट के अंदर जो टेबल्स ड्रॉ करते हैं उसी तरीके से यहाँ पर AutoCAD के अंदर भी आप किसी भी table को ड्रॉ कर सकते हैं। बेसिकली बात की जाए table का यूज कहाँ पर होने वाला है, जैसे आप कोई बिल्डिंग बनाते हैं तो बिल्डिंग के अंदर जो भी आप मटेरियल को यूज करते हैं उस मटेरियल की आपको यदि बिलिंग बनानी है, या फिर बेसिकली बात करूं आप कोई रिजिड बॉडी बनाते हैं, मैकेनिकल बॉडी बनाते हैं, तो उसके अंदर आपके पास यदि डायमेंशन को मेजरमेंट के रूप में लिखना है, आपके पास यहाँ पर एक table के रूप में बनाना है, या फिर इलेक्ट्रिकल सिस्टम के अंदर आपके पास जितने भी सर्किट ब्रेकर्स यूज हुए हैं या फिर जनरेटिंग स्टेशन यूज हुए हैं, ट्रांसफार्मर यूज हुए हैं, उन सभी की एक कलेक्शन करते हुए आपके पास एक table के रूप में रिप्रेजेंट करना है, तो आप table command का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। बेसिकली बात की जाए, देखिए आप यहाँ पर देखिए एक तो table आप बना सकते हैं लाइन डायग्राम के थ्रू से, यस, यहाँ पर आप क्या करेंगे, लाइन डायग्राम को ड्रॉ करेंगे, लाइन को बनाते हुए फिर आप उसके टेबल्स को बना सकते हैं। या फिर आप क्या कर सकते हैं, AutoCAD के अंदर आपके पास एक table command होता है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, table बना सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग उसे एडजस्ट कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग उसे यहाँ पर एक स्टाइल्स दे सकते हैं। देखिए बेसिकली बात करें यहाँ पर AutoCAD के अंदर हम table से रिलेटेड देखिए सबसे पहले क्रिएटिंग टेबल्स देखेंगे कि हमारे पास कोई टेबल्स होती है उसको किस तरह से क्रिएट किया जा सकता है, उस table की स्टाइल को कैसे चेंज किया जा सकता है, और उसके बाद देखेंगे उसके अंदर एडिटिंग कैसे की जा सकती है, एडिटिंग के लिए कौन-कौन से टूल्स की जरूरत पड़ती है और उस table को किस तरह से एडिटिंग की जा सकती है, वो सभी हम चीजें यहाँ पर वन बाय वन देखने वाले हैं। तो बेसिकली बात करें तो देखिए टेबल्स आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किसी भी ड्राइंग को क्रिएट करने के बाद आप क्या करते हैं, उसकी एक table बनाते हैं जिसके अंदर आप उसकी समरी लिखते हैं, या फिर बात करें उसकी कॉस्टिंग लिखते हैं, या फिर उसके बारे में जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन लिखनी है वो आप एक table के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं। तो table आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल करती है। ओके, इसके अंदर बात करें सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं क्रिएटिंग टेबल्स के बारे में कि table किस तरह से क्रिएट की जा सकती है। तो बेसिकली बात करें creating table करनी है आपको, तो यहाँ पर आप टीबी एंटर कर सकते हैं। टीबी एंटर करते हुए आपके पास table आ जाएगी और आप उस table को यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं। या फिर हम AutoCAD के अंदर एक आइकन है, उस आइकन को प्रेस करते हुए भी आप यहाँ पर table को ड्रॉ कर सकते हैं। तो चलते हैं AutoCAD के अंदर और AutoCAD के थ्रू समझते हैं कि किस तरह से यहाँ पर table को ड्रॉ किया जा सकता है। देखिए AutoCAD के अंदर हम आ चुके हैं। AutoCAD के अंदर आने के बाद जरा देखिए यहाँ पर सबसे ऊपर आपके पास यहाँ पर देखिए टैक्सिंग वाली जो एनोटेशन विंडो है, इस एनोटेशन विंडो के अंदर आपके पास यहाँ पर table दिखेगी। यस, यहाँ पर आप table दिखेगी, तो आप इसे प्रेस करेंगे तो जैसे ही आप इसे प्रेस करेंगे तो आपके पास table इंसर्ट table आ जाएगी, जिसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, अपनी table को यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। ओके, या तो आपके पास एक तरीका ये है, दूसरी बार तरीका आपके पास क्या है, टीबी प्रेस करते ही आपके पास यहाँ पर table आपके पास शो हो जाएगा और आप जैसे ही प्रेस करेंगे तो आपके पास इंसर्ट table का आपके पास फिर से एक विंडो शो होने लग जाएगा। अब जरा बात करते हैं इस table इंसर्ट table के अंदर आपके पास कौन से आइकन किस तरह से शो करते हैं, इस सभी के बारे में वन बाय वन डिस्कस करते हैं। देखिए बेसिकली बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा है Table Style, आपके पास कौन सी Table Style है आप उसे यहाँ पर देख सकते हैं। तो बेसिकली बात करें अभी हमारे पास एक सिंगल Table Style है जिसे हमने स्टैंडर्ड फॉर्म कर रखा है।
यदि आप अपनी खुद की एक नई table क्रिएट करते हैं, जैसे कि हम देखेंगे कैसे क्रिएट की जा सकती है एक table को यहाँ पर, वो हम देखने वाले हैं। तो जिस तरह आप एक नई table को क्रिएट करते हैं, उस table को क्रिएट करने पर आपके पास उसको किस तरह से इंसर्ट किया जा सकता है अपने अकॉर्डिंग, वो हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए अभी हमारे पास क्या है, table इंसर्ट है, तो यहाँ पर अभी आपके पास एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट के रूप में टेबल्स है। बात करें यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपके पास है Table Style के अंदर। देखिए Table Style का बेसिकली यूज बताना चाहता हूँ यहाँ पर। देखिए अभी आपके पास बाय डिफॉल्ट यहाँ पर स्टैंडर्ड टेबल्स यहाँ पर फॉर्मेट के रूप में एडजस्टेबल है, लेकिन अब आप चाहते हैं कि अपनी खुद की एक table बनाई जाए जिसके अंदर आप अपने अकॉर्डिंग ब्लॉक्स रखें, आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर कॉलम्स, रो रखें, विड्थ रखें, हाइट रखें, जो भी आप यहाँ पर रखना चाहते हैं वो अपने अकॉर्डिंग रखना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, Table Style का आइकन का चूज करते हुए उस table को यहाँ पर आप मॉडिफाई कर सकते हैं या फिर अपनी खुद की एक Table Style क्रिएट कर सकते हैं। बेसिकली बात करें तो Table Style का हमारे पास एक अगला यहाँ पर अगला ऑप्शन देखेंगे, उसके अंदर बहुत ही अच्छे ढंग से देखेंगे। लेकिन अभी हम यहाँ पर केवल सिंपल सा table को देखने वाले हैं कि table किस तरह से इंसर्ट की जा सकती है या फिर बात करें तो एक table को किस तरह से क्रिएट किया जा सकता है। बात करें नेक्स्ट यहाँ पर, तो अभी हमको यहाँ पर देखिए इंसर्ट ऑप्शन के अंदर आप देखेंगे कि यदि आप कोई table को इंसर्ट कर रहे हैं तो आपके पास किस तरह की इंसर्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली बात करें insert for the empty table, अभी हमारे पास यहाँ पर जो table लेने वाले हैं वो आप कौन से लेने वाले हैं, एम्प्टी table लेने वाले हैं, बेसिकली ब्लैंक table लेने वाले हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपके पास दिखा है फ्रॉम द डाटा लिंक। देखिए फ्रॉम द डाटा लिंक्स क्या होता है यहाँ पर कि यदि आपके पास एक्सटर्नल रूम, एक्सटर्नल रूप में कोई टेबल्स पड़ी है, एक्सटर्नल रूप में टेबल्स का मतलब क्या है, आपके पास कोई एक्सेस फाइव के रूप में आपके पास कोई टेबल्स पड़ी है, आप उसे यहाँ पर लेना लेके आ सकते हैं। बेसिकली बात करूँ एक्सेल टू यहाँ पर AutoCAD के में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो वो हम देखेंगे, हम हमारे आगे आने वाले टाइम्स के अंदर हम देखेंगे इसके अंदर यस के किस तरह से हम यहाँ पर कि हमारे पास जो एक्सेल फाइल के अंदर कोई टेबल्स पड़ी है उसको किस तरह से यहाँ पर हम यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। क्लियर, ओके। उसके बाद देखिए यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास क्या है, from the data object to the drawing data extension. देखिए हम एक्सटेंशन करेंगे, हम यहाँ से बाहर से कोई फाइल लेके आएंगे, फिर उसके बाद इस ऑप्शन को समझने वाले हैं। अब जरा बात करें नेक्स्ट हमारे पास है प्रीव्यू। देखिए प्रीव्यू के अंदर क्या है कि आप यहाँ पर जो भी मॉडिफाई करते हैं table के अंदर वो आपके पास क्या दिखता है, प्रीव्यू के रूप में आपके पास यहाँ पर शो होना शुरू हो जाता है। क्लियर, ओके। अब जरा बात करें यहाँ पर नेक्स्ट है यहाँ पर इनर इंसर्ट इंटरसेक्शन बिहेवियर। देखिए इंटरसेक्शन बिहेवियर क्या है यहाँ पर बात करें यहाँ पर, तो देखिए अभी आपके पास यहाँ पर देखिए आपके पास यहाँ पे जो आपके पास जो टेबल्स नजर आ रही है वो आपके पास यहाँ पर देखिए सबसे पहले टाइटल्स दिख रहा है, फिर आपके पास हेडर दिख रहा है, फिर उसके बाद आपके पास डाटा दिख रहा है। अब आप चाहते हैं कि इसको यहाँ पर स्पेसिफाई इंटरसेक्शन इंटरसेक्शन पॉइंट के रूप में नहीं शो करके स्पेसिफाई विंडो के रूप में शो करना चाहते हैं, तो वो भी हम यहाँ पर ऑप्शन देखेंगे किस तरह से होता है। पहले हम यहाँ पर इसको समझते हैं कि स्पेसिफाई इंटरसेक्शन पॉइंट क्या होता है। तो स्पेसिफाई इंटरसेक्शन पॉइंट आपके पास इस तरह से होता है कि आपके पास यहाँ पर आपकी जो टेबल्स है वो यहाँ पर एक स्पेसिफाइड फर्स्ट पॉइंट से लगाकर लास्ट पॉइंट तक के बीच में क्रिएट होती है। देखेंगे किस तरह से क्रिएट होती है। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पर ऑप्शन के अंदर। तो देखिए यहाँ पर अगला ऑप्शन है यहाँ पर कॉलम्स और रो। देखिए यहाँ पर आपके पास जो सीधी सी यहाँ पर परपेंडिकुलर यहाँ पर जो बना हुआ है ये आपके पास क्या कहलाता है, कॉलम्स कहलाता है। और यहाँ पर आपके पास ये जो सीधा सा आपके पास डाटा डाटा वाले जितने भी ऑप्शन लिखे हुए हैं ये सारे आपके पास क्या कहलाते हैं, रो कहलाते हैं। अब जरा बात करें यहाँ पर तो देखिए यहाँ पर आप इसे अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं कि आप यहाँ पर कितने नंबर्स ऑफ यहाँ पर कॉलम ले सकते हैं और कितने नंबर्स ऑफ यहाँ पर रो ले सकते हैं। ओके, जरा बात करते हैं कॉलम के अंदर। तो यहाँ पर अभी आपके पास कितने ले रखी है, यहाँ पर फाइव कॉलम ले रखी है। अब आप इसे चाहें तो इसे कम या ज्यादा कर सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू मैं यहाँ पर कॉलम को कर देता हूँ थ्री। ओके, उसके बाद बात करें यहाँ पर तो देखिए बात करें रो के बारे में तो रो यहाँ पर आप इंक्रीज एंड डिक्रीज कर सकते हैं। देखिए अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर रो को इंक्रीज कर सकते हैं और डिक्रीज कर सकते हैं। तो मैं बेसिकली बात करूँ तो डाटा रो यहाँ पर मैं थ्री लेने वाला हूँ, कॉलम्स भी यहाँ पर मैं बेसिकली थ्री लेने वाला हूँ। ओके, अब जरा बात करें यहाँ पर तो कॉलम के बीच की जो विड्थ है, देखिए दो कॉलम के बीच की जो विड्थ है आप उसे एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे अभी अभी यहाँ पर 2.5 है, अब आप चाहते हैं कि इसकी कॉलम की विड्थ की जो विड्थ है वो थोड़ी ज्यादा होनी चाहिए तो आप उसे ज्यादा भी कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। ओके, हाइट को भी यहाँ पर रो की जो हाइट है उसको भी यहाँ पर क्या किया जा सकता है, एडजस्टेबल किया जा सकता है। अब जरा नेक्स्ट बात करें यहाँ पर तो देखिए आपके पास जो सबसे पहले फर्स्ट रो है यहाँ पर आपने लिखा है टाइटल्स। यदि आप यहाँ पर टाइटल्स की जगह आप इसे चेंज करना चाहते हैं, डाटा एंटर करना चाहते हैं तो डाटा एंटर कर सकते हैं, हेडर करना चाहते हैं तो हेडर ले सकते हैं। बात करें टाइटल रखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसे टाइटल रख सकते हैं। सेकंड रो है, सेकंड रो के अंदर भी आप यहाँ पर हेडर रख सकते हैं, डाटा रख सकते हैं या फिर टाइटल रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। ठीक है, उसके अंदर बात करें यहाँ पर नेक्स्ट आपके पास क्या है, थर्ड रो, या फिर बात करूँ ऑल जितने भी आपके पास रो सेल्स है उसके अंदर आप यहाँ पर डाटा रखना चाहे तो डाटा रख सकते हैं, हेडर रखना चाहे तो हेडर, या फिर टाइटल रखना चाहे तो टाइटल रख सकते हैं। इतना आपको समझ में आ चुका होगा। अब यहाँ पर जैसे ही आप यहाँ पे ओके प्रेस करेंगे तो आपके पास यहाँ पर ऑटोमेटिकली आपके पास दिख रहा होगा, यहाँ पर आपके पास एक table क्रिएट हो चुकी है। इसको यहाँ पर आपके पास एक पॉइंट देना पड़ेगा, तो आप जहां इसको पॉइंट देंगे वहां पर आपके पास क्या होगा, उसके अकॉर्डिंग आपके पास यहाँ पर table क्रिएट हो जाएगी। अब देखिए ये आपके पास table उठ चुकी है, इस table के अंदर आपको एंट्री फिल करनी है तो यहाँ पर डबल फिल करेंगे, एंट्री स्टार्ट हो चुकी है। अब बात करें यहाँ पर आप कुछ भी रख सकते हैं, जैसे ही मैं बेसिकली यहाँ पर स्कूल एंटर कर रहा हूँ, ओके। उसके बाद बात करता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ पर सीरियल नंबर की स्टार्ट कर सकते हैं, नंबर लिख सकते हैं, ओके। नेक्स्ट बात करूँ यहाँ पर तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर मैं बेसिकली क्लास लिख सकता हूँ, यस क्लास लिख सकता हूँ, ओके। नेक्स्ट यहाँ पर बात करूँ तो सब्जेक्ट लिख सकता हूँ यहाँ पर बेसिकली, तो यहाँ पे मैंने सब्जेक्ट लिख लिया, ओके। अब देखिए यहाँ पर बात की जाए तो आपके पास यहाँ पर जो आपका यहाँ पर टैक्सिंग कर रहे हैं, जो आप यहाँ पर लिख रहे हैं वो सेम टू सेम आपके पास यहाँ पर मल्टी लाइन टैक्सिंग के अकॉर्डिंग चल रहा है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर मल्टी लाइन टैक्सिंग के अंदर जो भी आपके पास ऑप्शंस थे वो सारे के सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ओके।
ओके, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे सारे के सारे जो ऑप्शंस है वो आपके पास कैसे दिख रहे हैं, मल्टी लाइन टेक्स्टिंग के वाले ऑप्शंस दिख रहे हैं। ओके, अब जरा बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर आपके पास पूरी कॉलम्स बन चुके हैं। यहाँ पर बात करें तो आपके पास पूरी टेबल्स बन चुकी है। अब आप चाहते हैं कि इस टेबल्स के अंदर आप चाहते हैं इसको फिल करना, तो आप इसे फिल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे वन प्रेस किया, यहाँ पर टैब एंटर करेंगे तो आपके पास इसकी नेक्स्ट यहाँ पर रो के अंदर चले जाएंगे। बात करें क्लास के अंदर तो देखिए यहाँ पर क्लास लिख देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर ए क्लास लिख लेता हूँ। उसके बाद बात करूँ यहाँ पर सब्जेक्ट के अंदर जाना है तो सब्जेक्ट के अंदर आप प्रेस कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर लिख सकते हैं इंग्लिश के लिए तो ई एन जी कर देता हूँ यहाँ पर सिंपल सा। उसके बाद में मैं यहाँ पर देखिए यहाँ पर नीचे की तरफ प्रेस करूंगा तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर टू कर सकता हूँ, उसके बाद बात करूँ यहाँ पर थ्री कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर class A, class B and उसके बाद अच्छा इसमें कैपिटल लेटर में कर लेते हैं इसको डिलीट करके क्लास ए क्लास बी, और बात करें यहाँ पर तो नेक्स्ट यहाँ पर क्लास सी कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे बात करें तो क्लास डी यहाँ पे इंग्लिश लिखा है यहाँ पर, फिर उसके बाद मैथ कर देंगे यहाँ पर। ओके, मैथ कर देते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर भी कुछ लिख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर लिख लेते हैं S C I, okay science कर लेते हैं। ओके, तो मैंने सिंपल सा यहाँ पर लिख लिया। देखिए जो आप यहाँ पर, यहाँ पर जो आप यहाँ पर बना रहे हैं टेबल्स, ये सेम टू सेम आपके पास वर्क करती है। जैसे आपने यहाँ पर एक्सेल सीट के अंदर टेबल्स बनाई है उसी तरह यहाँ पर वर्क करती है। इसके अंदर आप इसके अंदर रो को ऐड भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं। यहाँ पर बात करें, यहाँ पर बात करें इंसर्ट भी कर सकते हैं, आप इसे रिमूव भी कर सकते हैं। बेसिकली बात की जाए ये प्रॉपरली एक एक्सेल सीट की तरह वर्क करता है। एक्सेल सीट के अंदर जो भी आपके पास वर्किंग होती है वो सारी की सारी यहाँ पर आपकी वर्किंग देखने को मिलती है। अब जरा बात करें यहाँ पर तो आपके पास यहाँ पर जो टैक्सिंग कर रहे हैं, ये टैक्सिंग आपके पास सिंपल सी मल्टीलाइन टैक्सिंग की तरह यूज होती है। इस मल्टीलाइन टैक्सिंग के अंदर जो जो ऑप्शंस आपको दिख रहे थे, जैसे कि बात करूं यहाँ पर आपके पास यहाँ पर सेल्स के बीच में दिख रहा था कि सेल्स के बीच में गैप कितनी होनी चाहिए, लाइन की स्पेसिंग कितनी होनी चाहिए, लाइन की साइज क्या होनी चाहिए, बात करें स्पेसिंग किस तरह से होनी चाहिए, जस्टिफिकेशन किस तरह से होना चाहिए, इन सभी के बारे में जो हमने यहाँ पर मल्टीलाइन टेक्स्टिंग के अंदर डिस्कस किया था वो सारे के सारे ऑप्शंस भी यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। I hope so यहाँ पर क्लियर हो चुका होगा इस तरह से। तो आपके पास यहाँ पर आपके पास क्या हो चुकी है, एक पूरी तरह से आपके पास एक टेबल्स क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ पर आप जो चाहे वो यहाँ पर लिख सकते हैं और यहाँ पर इसको एडिट भी कर सकते हैं। क्लियर हो गया होगा I hope so. अब देखिए हमारे पास जो नेक्स्ट ऑप्शन है उसके बारे में चले यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है, यहाँ पर आपने जो table इंसर्ट की थी वो कुछ इस तरह से फॉर्मेट लिखा था और यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सारी चीजें चेंज की थी। ओके, अब बात करते हैं यहाँ पर Table Style के बारे में कि Table Style क्या होती है और यहाँ पर हम अपने अकॉर्डिंग किस तरह से यहाँ पर एक नई table को इंसर्ट कर सकते हैं वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो Table Style के लिए आप क्या एंटर करेंगे, Table Style एंटर करेंगे तो Table Style आपके पास मिल जाएगी। या फिर बात करें आपके यहाँ पर तो देखिए table ऑप्शन में जाकर आप वहां पर जो आपने हमने एक आइकन देखा था वो भी आप यहाँ पर Table Style का आइकन को चूज कर सकते हैं। चलते हैं AutoCAD के अंदर और AutoCAD के थ्रू यहाँ पर स्टडी करते हैं। तो देखिए बेसिकली बात करूं यहाँ पर, देखिए Table Style के लिए आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, Table Style आइकन को चूज कर सकते हैं। या फिर बात करूं यहाँ पर टी ए बी यस, बात करूं T A B L E yes.
table और स्टाइल, आपके पास Table Style आपको मिल चुकी है। यस, आप Table Style का आइकन का यहाँ पर चूज कर सकते हैं। यस, Table आइकन चूज मिलते हैं आपके पास Table Style हो गया है। या फिर आप क्या करेंगे, table के अंदर आइकन को प्रेस करेंगे, यहाँ पर आपके पास देखिए इसके यस स्टैंडर्ड Table Style के जस्ट पास में आपके पास दिख रहा है launch a table style dialoguing, तो इसको भी चूज करेंगे तो आपके पास फिर से आपको क्या मिल जाएगा, Table Style मिल जाएगा। Okay, I hope so clear हो चुका होगा यहाँ पर। अब देखिए Table Style के अंदर कौन कौन से आइकन्स मिलते हैं और किस तरह से यहाँ पर यूज कर सकते हैं उसको, उन सभी के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली मैं यहाँ पर Table Style के लिए T A B L E table और स्टाइल को चूज करूंगा और Table आइकन स्टाइल को चूज करने के बाद मुझे इस तरह से एक डायलॉग बॉक्स दिखेगा। अब जरा डायलॉग बॉक्स को यहाँ पर जूम कर देते हैं ताकि आपको यहाँ पर सारा सा पूरा डायलॉग बॉक्स आपको यहाँ पर देखने को मिले। ओके, अब जरा बात करें यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर क्या है यहाँ पर, तो अभी आपके पास क्या है, स्टैंडर्ड्स है। स्टैंडर्ड्स का मतलब मैंने आपको बता दिया था कि यहाँ पर प्री डिफाइंड, प्री डिफाइंड यहाँ पर जो भी आपके पास यहाँ पर जो Table Style है वो यहाँ पर स्टैंडर्ड के फॉर्म में है। अब आप चाहते हैं कि यहाँ पर अपनी खुद की एक Table Style क्रिएट हो, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर table को अरेंजमेंट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो बेसिकली उसके लिए बात करना चाहूंगा यहाँ पर, तो आप यहाँ पर सिंपल सा न्यू के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर नेम ऑफ Table Style देना चाहेंगे तो नेम ऑफ Table Style दे सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं दे देता हूँ ए यू टी ओ ऑटो दे देता हूँ। ओके, स्टार्ट विद स्टैंडर्ड दे सकते हैं। यस, उसके बाद इसको कंटिन्यू करेंगे तो कंटिन्यू हो चुका है। अब बात करें यहाँ पर देखिए select the table start from, तो देखिए सेलेक्ट द स्टार्टिंग table देख सकते हैं यहाँ पर। ओके, उसके बाद बात करें यहाँ पर table की डायरेक्शन देनी है आपको, ये अप टू डाउन देनी है, डाउन टू अप देनी है। जैसे कि बात करें यहाँ पर देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पर प्रीव्यू के अंदर देखते हुए चलिएगा, यहाँ पर प्रीव्यू के अंदर देखने पर आपको क्या दिख रहा है कि आपके पास जो टाइटल्स है वो सबसे नीचे आ चुका है। आप चाहते हैं टाइटल ऊपर होना चाहिए तो आप यहाँ पर डाउन, डाउन भी कर सकते हैं और बॉटम भी कर सकते हैं। ओके, अब जरा बात करते हैं यहाँ पर, तो नेक्स्ट आपके पास है यहाँ पर सेल स्टाइल। देखिए सेल स्टाइल्स के अंदर अभी हमारे पास क्या चल रहा है, डाटा चल रहा है। अब आप यहाँ पर देखिए सेल स्टाइल का मतलब मैं आपको समझा देता हूँ, ये जो नीचे वाले जितने भी डाटा डाटा लिखे हुए हैं ये आपके पास सारी सेल्स स्टाइल कराती है, सेल कराती है। अब आप चाहें तो इसे हेडर भी कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे टाइटल्स भी दे सकते हैं, आप चाहें तो इसे डाटा भी दे सकते हैं। तो अभी हमने इसको डाटा दे रखा है। अब देखिए बात करें यहाँ पर देखिए Table Style के अंदर जो आपने डाटा दे रखा है, इस डाटा के अंदर आप यहाँ पर देखिए जनरल के अंदर जाएंगे तो जनरल के अंदर आपके पास क्या क्या मिलता है उसके ऑप्शन के बारे में दिखाता हूँ यहाँ पर। तो सबसे पहले बात करें, सबसे आपके पास मिलता है फिल कलर। तो फिल कलर का मतलब क्या है, यहाँ पर जो कलरिंग हो रही है वो भी आपके पास क्या है, नॉन है। अब आप चाहते हैं कि इसके जो, जो पीछे है आपके पास जो डाटा है वो डाटा के पीछे का जो कलर्स है वो आपके पास यहाँ पर चेंज होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर बात करूँ, यहाँ पर अलग कलर होना चाहिए, येलो कलर होना चाहिए, तो आप यहाँ पे येलो कर सकते हैं। बात करें ग्रीन कलर होना चाहिए तो ग्रीन कलर कर सकते हैं। अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर table का जो कलर्स है उसको चेंज कर सकते हैं। बात करें अलाइनमेंट्स की, तो अभी आपके पास क्या है यहाँ पर जितने भी आपने देखिए इसको पहले नन कर देते हैं, बाकी चीजें आपको समझने के लिए आसानी होगी। बात करें यहाँ पर देखिए अलाइनमेंट की बात करूँ यहाँ पर, तो अभी आपके पास जितने भी यहाँ पर डाटा देखे हुए हैं, जितने भी आप यहाँ पर एंट्री फिल करते हैं वो यहाँ पर अभी क्या है, टॉप सेंटर्स है। यस, आप, आप चाहें इसके यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं बॉटम राइट कर सकता हूँ, यस, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर देखिए बॉटम सेंटर कर सकता हूँ, मिडिल सेंटर कर सकता हूँ। बात करें यहाँ पर लेफ्ट साइड टॉप लेफ्ट कर सकता हूँ, या फिर देखिए अभी हमारे पास बाय डिफॉल्ट क्या है, टॉप सेंटर्स है। ओके, बात करें फॉर्मेटिंग की, तो देखिए अभी आपके पास क्या है, फॉर्मेटिंग जर्नल्स है। आप यहाँ पर इसको चेंजेस कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर डेसिमल नंबर डाल सकते हैं, बात करें यहाँ पर परसेंटेज डाल सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग इसको चेंजेस कर सकते हैं। यस, यहाँ पर अभी हमारे पास क्या है, टाइप क्या है, यहाँ पर डाटा है।
यहाँ पर बात करें, अभी आपके पास देखिए मार्जिन की बात करना चाहूँगा यहाँ पर कि आपके पास जो एक पर्टिकुलर ब्लॉक है, उस ब्लॉक के अंदर जो मार्जिन दे रखी है वो यहाँ पर अभी क्या दे रखी है, 0.6 की दे रखी है। यस, आपके पास जो आपके पास मार्जिन दे रखी है वो यहाँ पर वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल अभी यहाँ पर क्या दे रखी है, फिक्स दे रखी है। अब आप चाहें तो इसे मर्ज भी कर सकते हैं। मर्ज करने का मतलब क्या है, आपके पास जितने भी डाटास के जितने भी कॉलम्स है, आप उसे चाहते हैं कि एक सिंगल के अंदर मर्ज करना चाहें तो वो भी आप इसे मर्ज कर सकते हैं और एक सिंगल डाटा की फाइल को यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियर हो गया। यहाँ पर बात करें, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है यहाँ पर टैक्सिंग की। देखिए इसके अंदर जो आप यहाँ पर टैक्सिंग करने वाले हैं, उस टैक्सिंग के अंदर आप यहाँ पर जो भी लिखने वाले हैं, यस, उसकी जो हाइट है उसको आप यहाँ चेंज कर सकते हैं, कलर को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसके अंदर के कलर को यहाँ पर रेड से फिल करना चाहूँगा तो रेड से फिल कर सकता हूँ। यस, बात करें यहाँ पर बॉर्डर की, देखिए बॉर्डर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए बॉर्डर का मतलब क्या होता है कि आपके पास यहाँ पर जो आप table बना रहे हैं, इस table के अंदर हमने देखा कि एक सिंगल सिंगल लाइन यहाँ पर बनी हुई है, लेकिन आप चाहते हैं कि उसकी एक बॉर्डर मिलना चाहिए। बॉर्डर का मतलब क्या है, उसके अंदर थिकनेस मिलनी चाहिए या फिर उसके अंदर कुछ अलाइनमेंट्स होना चाहिए, तो वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो बेसिकली बात करें तो यहाँ पर हमें बहुत सारे बॉर्डर्स मिलते हैं और बॉर्डर का कलर भी मिलता है। तो बॉर्डर का कलर देख सकते हैं, बॉर्डर की टाइप देख सकते हैं, यस, या फिर बात करें यहाँ पर बॉर्डर की थिकनेस भी देख सकते हैं। तो देखिए बॉर्डर की कलर को यहाँ पर मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ। यहाँ पर मैं ब्लू कलर की बॉर्डर की लाइन ले लेता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपके पास ऑल बॉर्डर मिल सकता है। आप चाहते हैं जिस जिस साइड के अंदर आप यहाँ पर बॉर्डर देख सकते हैं। तो बेसिकली बात करूँ तो यहाँ पर बेसिकली मैं यहाँ पर आउटसाइड ऑफ बॉर्डर को भी यहाँ पर चूज कर सकता हूँ, मिडल साइज को भी यहाँ पे कर सकता है, अपर डाउन जो भी आप चूज करना चाहे वो कर सकते हैं। तो बेसिकली मैंने इसको चूज किया है, ओके। और उसके बाद देखिए बात करें यहाँ पर तो नेक्स्ट है यहाँ पर हेडर। हेडर के अंदर आप जो भी चीज चेंज करना चाहे, जैसे कि बात करना चाहो यहाँ पर जनरल चीजें या फिर जनरल चीजें के अंदर कलर मार्जिन वगैरह आपको सेम चीजें मिलेगी। बात करें टैक्सिंग के अंदर भी वही मिलेगी, बॉर्डर के अंदर भी वही चीज मिलने वाली है, सारी चीजें वही मिलने वाली है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करें यहाँ पर create a new cell style. देखिए यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, न्यू सेल स्टाइल को यहाँ पर क्रिएट किया जा सकता है। बात करें यहाँ पर तो आपके पास क्या है, मर्ज सेल स्टाइल है। यहाँ पर आप चाहते हैं यहाँ पर मर्ज करना चाहिए तो यहाँ पर मर्ज भी किया जा सकता है। ओके, तो इसको कर देते हैं ओके। तो यहाँ पर ओके मिल चुका है। अब देखिए यहाँ पर मैं जैसे ही ऑटो के ऊपर प्रेस करूंगा और यहाँ पे कर दूंगा सेट करंट और उसके बाद कर दूंगा यहाँ पर क्लोज, तो यहाँ पे आपको मिल चुकी है आपके पास जो आपके पास Table Style है वो आपको यहाँ पर मिल चुकी है। अब जैसे यहाँ पे टीबी एंटर करेंगे, टीबी एंटर करते ही आपके पास Table Style मिल चुकी है। अब देखिए जब हमने यहाँ पर टीबी एंटर करने पर जैसे हमने table को इंसर्ट किया था तो इंसर्ट करते वक्त हमने जो table ली थी वो हमने स्टैंडर्ड table को ली थी, लेकिन अब हमारे पास Table Style चेंज हो चुकी है और हमारे पास क्या मिल चुकी है, ऑटो मिल चुकी है। अब आप चाहें तो इसे स्टैंडर्ड के रूप में भी ले सकते हैं या आप चाहें तो इसे ऑटो के रूप में भी ले सकते हैं। क्लियर। तो अभी मैं देखिए स्टैंडर्ड के रूप में लेता हूं तो स्टैंडर्ड का प्रीव्यू हमें कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। बात करूं यहाँ पर ऑटो के रूप में लेता हूं तो ऑटो के रूप में इस तरह से मिलता है। फिर उसके बाद मुझे करना है ओके प्रेस और यहाँ पे मुझे table रखना है, वहां पे मुझे यहाँ पर table मिल चुकी है। अब देखिए जैसे मैंने यहाँ पे इसके बॉर्डर का जो कलर है वो मैंने यहाँ पे क्या लिया था, ब्लू लिया था। बात करें यहाँ पर हेडर फुटर का कलर मैंने चेंज नहीं किया था तो वो मिल चुका है। अब आप चाहें तो इसे फिल कर सकते हैं। यस, यहाँ पर जो भी चाहे यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं ए यू टी ओ ऑटो लिख देता हूँ, AutoCAD कर लेता हूँ। यस, इस AutoCAD के अंदर बात करें तो सबसे पहले हम यहाँ पर हेडर के अंदर बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर सीरियल नंबर लिख देते हैं, एस आर लिख देते हैं।
यस, एस नंबर कर देते हैं यहाँ पर, एस नंबर कर देते हैं। ओके, बात करें यहाँ पर नेक्स्ट, यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर कोर्सेज के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप जो चाहें वो लिख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर ए लिख लेता हूँ, यहाँ पे कर देता हूँ पी कर देता हूँ, ऑब्जेक्ट के बारे में ड्रॉ कर लेता हूँ, सॉरी यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर मैं ओ एंटर कर लेता हूँ। ओके, सीरियल नंबर देना है मुझे यहाँ पर, देखिए वन ले लेता हूँ, उसके बाद मैं कर देता हूँ टू और उसके बाद थ्री कर देता हूँ। तो जैसे जैसे आपने यहाँ पर जो भी चीज़ें फिल की थी, जैसे आपने कलरिंग इसको चेंज की थी, आपने इसके बॉर्डर के कलर को चेंज किया था, यस आपने यहाँ पर जो टेक्सिंग स्टाइल थी उसको चेंज किया था, तो वैसे वैसे आपके पास ये सारे सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। ओके, अब जरा बात करते हैं यहाँ पर, देखिए Table Style के अंदर चले यहाँ पर, तो table के अंदर जाने के बाद देखिए यहाँ पर है हमारे पास, देखिए सबसे पहले हमने देखा था स्पेसिफाई इंसर्टिंग पॉइंट देखा था। इसके अंदर क्या हो रहा था कि हमारी जो table थी वो एक स्पेसिफाई एक पॉइंट दे रहा था और वहां से हम जहां चाहें वहां पे हमारी जो table थी वो क्रिएट हो रही थी। लेकिन स्पेसिफाई विंडो के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास देखेंगे तो यहाँ पे आपका डाटा रो जो कॉलम्स है वो वाली चीज आपके पास वो है वो ऑटो हो चुकी है, ऑटोमेटिक हो चुकी है। ओके, तो देखिए इसको किस तरह से बनती है, इसके ऊपर ओके करता हूँ यहाँ पर प्रेस। देखिए अभी यहाँ पे मुझे क्या देना है, यहाँ पर फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट देना है, उसके बाद देखिए सेकंड कॉर्नर पॉइंट देना है, और जहां तक जितनी मुझे रो बनानी है मैं उसके अकॉर्डिंग उसकी रो बनाने जा रहा हूँ। यस, जितनी अकॉर्डिंग रो बनानी है मैं उतनी अकॉर्डिंग इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर रो बनाने जा रहा हूँ। तो बेसिकली बात की जाए दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है यहाँ पर, तो देखिए जब हमने इसको कर देते हैं क्लोज एडिटर और यहाँ पे table के अंदर जाकर बताता हूँ, जब हमने यूज किया था स्पेसिफाई इंटरसेक्टिंग पॉइंट, तो जब हमने स्पेसिफाई इंटरसेक्टिंग पॉइंट को यूज किया था तब हमने क्या किया था, यहाँ पर हमने क्या किया था, मैनुअली दिया था यहाँ पर कि हमने इतनी रो चाहिए, इतने कॉलम चाहिए, रो के बीच की इतनी डिस्टेंस चाहिए और इतना हमें यहाँ पर मार्जिन चाहिए। लेकिन जब हमने स्पेसिफाई विंडो के ऊपर क्लिक किया तो स्पेसिफाई विंडो के अंदर क्लिक करने पर हमारे पास एक फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट से हमारे पास जितनी हमारे पास इतनी इच्छा है, यहाँ पर जितनी हमारे पास चॉइसेस है उतनी हम यहाँ पर अपनी रो को कन्वर्ट करते हुए चल रहे हैं। यस, हमारे पास जितनी भी रो है उसको यहाँ पर कन्वर्ट करते हुए चल रहे हैं। यहाँ पर एक स्पेसिफाई देने की जरूरत नहीं है। जैसे मुझे यहाँ पर जरूरत पड़ी कि मुझे यहाँ पर फोर रो को बनाना है या फिर मुझे सिक्स रो को बनाना है, बार बार मैं मैनुअली इनपुट नहीं करूंगा। यहाँ पर बेसिकली एक बार यहाँ पर स्पेसिफाई विंडो के ऊपर क्लिक करूंगा और यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर नंबर्स ऑफ रो यहाँ पर डाल सकता हूँ। आई होप सो यहाँ पर क्लियर हो चुका होगा कि किस तरह से यहाँ पर आपकी जो table है उसको इंसर्ट किया जा सकता है। यस, किस तरह से इंसर्ट किया जा सकता है और प्लस उसके अंदर किस तरह से यहाँ पर टेक्सिंग को फिल किया जा सकता है और उसके अंदर किस तरह से यहाँ पर वर्डिंग को, यहाँ पर जो भी टेक्स्ट है उसको इंसर्ट किया जा सकता है। आई होप सो यहाँ पर आपको क्लियर हो चुका होगा। तो अब मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, जहां पर हम देखेंगे table के अंदर किस तरह से एडिट किया जा सकता है और कोई भी आपके पास एक्सेल सीट है, यस, कोई भी आपके पास एक्सेल फाइल है, उस एक्सेल फाइल को यहाँ पर किस तरह से यहाँ पर इंसर्ट किया जा सकता है आपकी table के अंदर, वो हम देखेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.